Captain Jack Sparrow.
Hello दोस्तों, आज हम बात करेंगे इस video में Ashok_Leyland Bada Dost i4 के एल एस वेरिएंट के बारे में। आज हम आपको इस video में बड़ा दोस्त i4 के एल एस वेरिएंट की ऑन रोड कीमत बताएंगे, साथ में कम से कम डाउन पेमेंट और कम से कम Emi के बारे में भी बात करेंगे। तो चलिए बिना देर गवाए video को शुरू करते हैं। ऑन रोड कीमत, लोन Emi से पहले हम आपको कुछ गाड़ी के बारे में बता देते हैं, यानी कि इंजन के बारे में, पेलोड कैपेसिटी के बारे में, इस गाड़ी की लोड बॉडी, लंबाई, चौड़ाई के बारे में। सबसे पहले हम देखेंगे इस गाड़ी के इंजन के बारे में। तो आपको बता दूं, इस गाड़ी में आपको इंजन मिलता है 1.5 लीटर का 3 cylinder inline turbocharge intercooled diesel B S six engine, जो देता है आपको 80 बी एच पी की पावर 3300 आर पी एम पर और 190 न्यूटन मीटर का टॉर्क 1600 से 2400 आर पी एम पर। और वहीं पे बात की जाए इस गाड़ी के इंटीरियर की, तो आपको बता दूं इस वेरिएंट में आपको एसी नहीं मिलता, पावर स्टीयरिंग मिल जाती है, लोकेबल ग्लव बॉक्स मिल जाता है आपको, ड्राइवर एंड को ड्राइवर के लिए सीट बेल्ट मिल जाती है, 12 वोल्ट का चार्जर सॉकेट मिल जाता है आपको इस वेरिएंट में, म्यूजिक सिस्टम लगाने के लिए स्पेस मिल जाता है। और सीटिंग कैपेसिटी की बात करें तो आपको मिलती है इस वेरिएंट में, यानी कि इस गाड़ी में डी प्लस टू की, यानी 3 लोगों के लिए। बात करें इस गाड़ी के गियर की, तो आपको बता दूं इस गाड़ी में मिलता है आपको 5 स्पीड मैनुअल गियर बॉक्स और गियर आपको डैशबोर्ड के ऊपर मिलता है, जिससे आपको केबिन में काफ़ी स्पेस हो जाती है। जी बी डब्ल्यू यानी कि ग्रॉस व्हीकल वेट की बात करें तो आपको मिलता है इस गाड़ी में 3490 के जी का जी बी डब्ल्यू। और वहीं पे बात की जाए इस गाड़ी के व्हील बेस की, तो आपको मिल जाता है इस गाड़ी में 2590 एम एम का व्हील बेस। और इस गाड़ी में आपको मिलते हैं 15 इंच के टायर। अगर बात करें इस गाड़ी के ब्रेक की, तो आपको मिलते हैं फ्रंट में डिस्क ब्रेक और रियर में मिलेंगे आपको ड्रम ब्रेक। वहीं पे बात कर लें सस्पेंशन की, तो आपको बड़ा दोस्त में फ्रंट में मिलेंगे 3 लीफ स्प्रिंग और रियर में मिलेंगे आपको 6 लीफ स्प्रिंग। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इस गाड़ी की लेंथ, विड्थ और हाइट के बारे में। तो आपको बता दूं इस गाड़ी में आपको लेंथ मिल जाती है 5025 एम एम की और विड्थ मिल जाती है 1842 एम एम की और हाइट मिल जाती है आपको इस गाड़ी में 2061 एम एम की। और चलिए अब बात कर लेते हैं इस गाड़ी की क्लच के बारे में। तो आपको बता दूं इस गाड़ी में आपको क्लच मिलती है 240 एम एम की single diaphragm push type clutch.
और वहीं पे बात कर लें टॉप स्पीड की तो आपको मिल जाती है 80 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड। और तो चलिए अब बात कर लेते हैं इस गाड़ी के फ्यूल टैंक और माइलेज के बारे में। तो आपको बता दूं, इस वेरिएंट में आपको फ्यूल टैंक मिल जाता है 50 लीटर का डीजल टैंक। और बात करें माइलेज की तो आपको मिल जाता है 15 से 16 के एम पी एल का माइलेज। और इस गाड़ी में आपको काफ़ी बढ़िया ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है 206 एम एम की। और बात कर रहे हैं कर्व वेट की, यानी कि कुल वजन की बात करें इस गाड़ी के की तो आपको मिलता है 1630 केजी का कर्व वेट। कंपनी की तरफ से आपको वारंटी मिल जाती है तीन साल या एक लाख किलोमीटर की। और इस गाड़ी में आपको रिवर्स पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं, जिससे आपको गाड़ी को बैक लेने में काफ़ी आसानी हो जाती है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इस गाड़ी की लोड बॉडी, लंबाई, चौड़ाई और पेलोड कैपेसिटी के बारे में। फिर हम बताएंगे आपको इस गाड़ी की ऑन रोड कीमत एंड लोन ईएमआई के बारे में। इस गाड़ी की यानी कि बड़ा दोस्त के आई फोर की आपको लोड बॉडी लंबाई मिल जाती है नौ फीट आठ इंच की, जो काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। और लोड बॉडी चौड़ाई मिल जाती है आपको पाँच फीट नौ इंच की। और वहीं पे पेलोड कैपेसिटी मिल जाती है आपको इस गाड़ी में 1860 केजी की। तो चलिए अब बात कर लेते हैं लास्ट में इस गाड़ी की ऑन रोड कीमत एंड लोन ईएमआई के बारे में। तो आपको बता दूं, इस गाड़ी की यानी कि Ashok_Leyland Bada Dost i4 के एल एस वेरिएंट की आपको ऑन रोड कीमत पड़ती है आठ लाख पैंतालीस हज़ार रुपये। आठ लाख पैंतालीस हज़ार रुपये में ये वेरिएंट आपको ऑन रोड मिल जाता है। अगर बात करें डाउन पेमेंट और लोन ईएमआई की तो हम बताएंगे आपको दो ऑप्शन, डाउन पेमेंट एक लाख पैंतालीस हज़ार रुपये और दूसरा ऑप्शन बताएंगे हम आपको डाउन पेमेंट दो लाख रुपये। अगर आप इस गाड़ी को लेने के लिए डाउन पेमेंट करते हो एक लाख पैंतालीस हज़ार रुपये का, तो आपकी किस्त कितने की बनेगी वो आप देख सकते हो अपनी स्क्रीन पर।